नमस्कार दोस्तों, मैं Harish Yadav स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel पर मेरे सभी प्यारे दर्शकों का। आज है हम जसवंत नगर में और जैसा कि मैं घूम रहा था यहाँ पे ऐसा कुछ माल मिला नहीं, सब मिक्स का कटिंग का ही माल मुझे नज़र आया। जनरली मैं यहाँ पर आया था जमुना पारी के लिए और बरबरी को कवर करने के लिए कि अगर बरबरी मुझे देखने मिलती है, जमुना पारी मुझे देखने मिलती है तो मैं ज़रूर यहाँ पर लोगों से मिलूँगा और हमारे दर्शकों के लिए कुछ मंडी की अपडेट लेकर आ जाऊँगा, परंतु ऐसा कुछ मिला नहीं है। और यहाँ के हमारे जो सब्सक्राइबर हैं और भगवंत एग्रो फार्म के जो ओनर हैं वो मिले हैं ज़रूर, और हम उनसे मंडी के अपडेट के बारे में जानते हैं और उनसे मिलते हैं। तो सर स्वागत है हमारे YouTube channel पर आपका।
जी,
जो भी दर्शक देख रहे हैं अपना एक परिचय दे दीजिए और थोड़ा सा मंडी के बारे में हमें बताइए।
मेरा नाम Rajesh Kumar है।
जी।
मैं बेसिकली जसवंत नगर इटावा से हूँ। मेरा यहाँ पे फार्म है भारत एग्रो फार्म के नाम से। मेरा बेसिकली काम है बर्बरी का, हमारा ब्रीडिंग सेटअप भी है प्लस सप्लाई का भी काम है सर, है ना।
और मैंने इनको बुलाया, इनको फ़ोन करके कि क्योंकि मुझे मंडी का एक्सपीरियंस नहीं है, जैसे मैं जानता हूँ, मेरे दर्शक मुझे जानते हैं कि मैं मंडी कम ही कवर करता हूँ, तो उतना आइडिया नहीं है। सर मुझे इस मंडी के बारे में बताइए कि इसमें कौन कौन सी नस्ल की बकरियाँ अक्सर हमें देखने मिलती हैं और क्या रिस्पॉन्स रहता है।
देखिए, इस मंडी की अगर आप बात की जाए तो इसमें कटिंग के पर्पज़ से ज़्यादातर जानवर आते हैं।
जी। अच्छा अच्छा।
हाँ, इसमें तोतापारी भी रहती है, सुरोही भी रहती है, जमुना पारी भी रहती है, बर्बरी भी रहती है, है ना।
जी। आइए थोड़ा सा आगे चलते हैं अपन, है ना।
लेकिन जो भी रहता है इसमें ज़्यादातर कटिंग के पर्पज़ से रहता है, क्रॉस ब्रीड ज़्यादा रहता है। अगर हाँ, और अगर आप बात की जाए, अगर आपको फार्मिंग के पर्पज़ से जानवर चाहिए, इटावा की बर्बरी फेमस तो बहुत है, लेकिन मतलब आपको अगर आप चाहेंगे मेला से ख़रीद लें या मंडी से ख़रीद लें तो ये संभव नहीं है सर, है ना।
क्रॉस ब्रीड जैसे देखने मिल रही है। हम्म हम्म
हम लोग करते हैं क्या, हम लोग किसानों के यहाँ से माल लेते हैं।
हम्म
अगर किसी को वैक्सीनेटेड चाहिए तो अपने फार्म पे वैक्सीन करके देते हैं।
हम्म।
अपने फार्म पे करीब 15 से 20 दिन जानवर रखते हैं, ठीक है।
जी जी।
उसमें PPR deworming करके PPR करते हैं। अगर ET कोई करवाना चाहे तो ET भी कर देते हैं। तो उसके लिए थोड़ा ड्यूरेशन बढ़ जाता है, करीब 20 से 25 दिन। लेकिन उसमें प्रोसीजर बस यही रहता है, जो भी खर्चा रहता है वो पार्टी को देना पड़ता है सर, है ना। मेन चीज़ ये जानवर की कॉस्ट के अलावा। और वैसे मंडी की खासियत इसमें ज़्यादातर जो बाहर के व्यापारी आते हैं, कलकत्ता से आते हैं, राजस्थान से आते हैं, MP से आते हैं, UP के कई हिस्से से आते हैं, वो सिर्फ कटिंग के पर्पज़ के माल के लिए आते हैं सर इसमें ना।
सर ये वीक में किस दिन रहती है, कितने दिनों के लिए रहती है ये?
यह हफ्ते में पहले भी एक बार लगती थी और बीच में लॉकडाउन लगा तो काफ़ी समय से बंद थी। अभी ये दोबारा स्टार्ट हुई है लॉकडाउन के बाद, है ना। पहले इसकी जो पोजीशन थी वो जसवंत नगर अंदर मार्केट में थी, रामलीला के पास में। अब ये करंट में पोजीशन ये है, जसवंत नगर की जो मॉडल तहसील है उससे करीब ये उत्तर दिशा की ओर करीब आधा किलोमीटर चल के ये मंडी लगती है सर।
हाँ।
यहाँ सामने मेला के सामने काशीराम कॉलोनी पड़ती है, है ना, और ये एक पेट्रोल पंप पड़ता है ये CNG का, ठीक है, इसके बगल में ये मंडी लगती है।
ये और हाईवे के बाजू में ही है, ज़्यादा दूर नहीं है।
हाँ, हाईवे के बाजू में कोई ज़्यादा अगर कन्वेंस की यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, कन्वेंस आसानी से मिल जाता है, है ना, कहीं के भी लिए भी कोई भी साधन आसानी से उपलब्ध है।
जनरली कौन कौन सी नस्ल की बकरियां यहाँ पर देखने मिलते हैं? जैसे आप बता रहे थे तोतापुरी भी आती है, सामने दिख भी रही हैं तो।
तोतापारी रहती हैं, सिरोही रहती हैं, जमुनापारी भी रहती हैं, ठीक है, देसी क्रॉस में भी रहती हैं, बरबरी भी रहती हैं। लेकिन मेन चीज़ यहाँ पे जो भी आता है वो ज़्यादातर कटिंग के पर्पज़ के माल का आता है सर, मेन चीज़ ये है।
अच्छा। और क्या कटिंग में तो कोई रेट रहता नहीं है साहब, जो जितना जैसे बन।
नहीं, कटिंग में कोई फिक्स रेट नहीं होता है, उसमें अप एंड डाउन रहता है, जितना ज़्यादा डिमांड रहेगी उस हिसाब से रेट रहता है। ये पूरा मार्केट अगर देखा जाए तो जो बाहर के व्यापारी हैं उसके उनके ऊपर डिपेंड करता है कटिंग का रेट। अगर उन्हें ज़्यादा रिक्वायरमेंट है तो थोड़ा रेट बढ़ जाता है, और अगर कम रिक्वायरमेंट है तो थोड़ा रेट डाउन रहता है। अगर आज की बात की जाए तो आज मैंने कई लोगों से पूछा है, कई किसानों से पूछा तो बता रहे हैं कि पिछली बार की तुलना में आज का मार्केट थोड़ा अच्छा है। हाँ हाँ,
आज का रेट थोड़ा सा सही है। तो सर लगभग अगर हम एक तादाद की बात करते हैं, जनरली मैं मध्य प्रदेश से बिलोंग करता हूँ, लोग उत्तर प्रदेश से भी हैं और बहुत सारे व्यूअर्स अपने ऐसे हैं जो अक्सर मंडी की तलाश में रहते हैं। अगर वो अपने यहाँ पर ये कटिंग का माल लेकर जाते हैं तो क्या प्रोसीजर रहता है यहाँ से ले जाने का, क्या कैसे रहता है, ये थोड़ा सा समझाएं।
देखिए प्रोसीजर तो सर ज़्यादा कोई ख़ास नहीं है, बस यह है कि आप समय से मंडी पे पहुंचेंगे, ठीक है। यहाँ पे जिस वैरायटी का आपको जानवर चाहिए उस वैरायटी का जानवर मिल जाएगा। यहाँ प्रॉपर रसीद कटती है मेला मालिक के द्वारा, है ना, और यहाँ पे रसीद काट के आपका अगर खुद का साधन है आप उससे ले जा सकते हैं, नहीं अलग अलग जगह से, लखनऊ से, कानपुर से, है ना, इलाहाबाद साइड के, बनारस साइड के, कलकत्ता साइड की बहुत सारी गाड़ियाँ आती हैं, आप उनमें भी अपना लोड करवा के ले जा सकते हैं माल।
चलिए, ये थे हमारे साथ राजेश कुमार जी, जो उनका भारत एग्रो फार्म करके एक फार्म भी है जहां पर ये ब्रीडिंग सेटअप रखते हैं। अभी आने वाले टाइम पर हम आपको और भी अपडेट देंगे मंडी से। ये मैंने एक जनरल इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करी है कि किस तरीके से मंडी में आप पहुंच सकते हैं, कितने दिनों के लिए रहती है। सर कितने टाइम तक के लिए मंडी रहती है, कब एक थोड़ा सा जैसे जनरली मोस्टली जो मंडियां होती हैं वो या दोपहर के बाद लगना शुरू होती हैं या एकदम सुबह रहती हैं, तो इसके बारे में थोड़ा सा बताएं।
मंडी का देखिए जो टाइमिंग है सर, आप अगर देखेंगे तो सुबह 7 बजे से स्टार्ट हो जाती है और दोपहर में करीब 1-2 बजे तक रहती है सर, है ना।
जी। अच्छा।
आप किसी भी सीज़न में आइए, है ना, आमतौर पर यही टाइमिंग है सर, है ना, मंडी की।
जी, तो टाइमिंग के बारे में हमने देखा, और आप अगर अपने साधन से आते हैं तो बहुत अच्छी बात है, वरना यहाँ पर भी आपको मिल जाएंगे, साधन की कोई दिक्कत होती नहीं है। ये मिक्स ब्रीड मैंने अभी देखी है, मैं लगभग पूरी मंडी विजिट कर चुका हूँ और यहाँ पर मुझे मिक्स ब्रीड देखने मिली है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये छोटी सी अपडेट जसवंत नगर मंडी की आपको पसंद ज़रूर आई होगी।